Hello students, welcome to Classdesk. कैसे हो आप सब? I am Atul Singh Valdiya, your teacher as well as a mentor. So आज की ये जो वीडियो होने वाली है आपके लिए थोड़ी सी स्पेशल रहेगी, बिकॉज आपके देखो बोर्ड्स की डेट शीट भी रिलीज हो चुकी है जो सीबीएसई ने रिलीज कर दी है। तो मैं आपको बताऊँगा किस तरीके से आप भी मेरी तरह BUSINESS STUDIES के अंदर 99 का स्कोर कर सकते हो, कैसे मैंने क्या स्ट्रेटेजी फॉलो की थी, क्या मेरा स्टडी मटेरियल था, मैं आपको आज सब चीज़ें शेयर करने वाला हूँ। तो वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना, आपकी भी हेल्प होगी, ठीक है। और अगर चैनल फर्स्ट टाइम है, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को शेयर करो और कमेंट करके बताओ कि आपको वीडियो लग कैसी रही है। सो, मेरा बिजनेस में स्कोर था 99, but how I score 99, that's the main question कि हम लोग भी, आप लोग भी ऐसा क्या करो कि आपका भी 99 का स्कोर आ जाए बिजनेस के अंदर, है ना, इवन आपका 100 आ जाए, नॉट 99। तो सुनो यार, अगर आपको ध्यान से बताऊँ, सो बिजनेस के मतलब किसी भी सब्जेक्ट में आपको देखो तीन चार चीज़ें देखनी पड़ती है। पहला उसका सिलेबस, ठीक है। सेकंड, आप किस तरीके से, क्या आपका स्टडी मटेरियल होने वाला है, मैंने स्टडी मटेरियल। थर्ड, आपकी रिवीजन स्ट्रेटेजी क्या रहने वाली है, ठीक है। एंड फोर्थ, आप किस तरीके से सैम्पल पेपर्स लगाओगे और उसका एनालिसिस, है ना। तो ये चार चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि मैंने किस तरीके से ये सब चीज़ें करी थी, क्या क्या मैंने सिलेबस कैसे कवर अप किया था, स्टडी मटेरियल क्या था मेरा, रिविजन कैसे की थी मैंने, और सैम्पल पेपर मैंने कौन से सॉल्व किया था और किस तरीके से सॉल्व किया था। तो देखो यार, आ, जो मेरा BUSINESS STUDIES वाला सब्जेक्ट था ना, स्टार्टिंग से मैं ऐसा नहीं कि बिल्कुल नहीं पढ़ रहा था, थोड़ा बहुत तो पढ़ ही रहा था, बट, अ, बीच में मेरा एक दो महीना, मतलब मैं कह सकता हूँ कि, अ, जुलाई अगस्त था ना, इस टाइम तक मैंने बिजनेस को बिल्कुल नहीं छुआ था। उसके बाद मैंने जो स्टार्ट की थी अपनी जो एक्चुअल प्रिपरेशन, जो आप कह सकते हो सीरियस प्रिपरेशन, वो की थी मैंने नवंबर से, और हाँ मतलब सितंबर एंड से कर दी थी, लेकिन मेरे दो तीन चैप्टर हो चुके थे इससे पहले तक ना अच्छी तरीके से। सितंबर एंड और नवंबर से मैंने प्रिपरेशन चालू कर दी थी। अब सिलेबस की बात करूँ तो देखो यार, बिजनेस के अंदर जैसे कि आपको पता है दो बुक्स हैं, एक है आपके प्रिंसिपल्स के ऊपर, जो कि मैनेजमेंट फंक्शंस के ऊपर, सॉरी है ना, प्रिंसिपल्स एंड फंक्शंस के ऊपर जो आपकी फर्स्ट बुक है, एंड सेकंड है आपकी फाइनेंस के ऊपर, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के ऊपर, फाइनेंशियल मैनेजमेंट, फाइनेंशियल मार्केट, ये वाले चैप्टर है। यस और नो? सो मैंने सबसे पहले क्या किया, सबसे पहले मैंने आपका, अ, फर्स्ट बुक में से, जैसे आपके मेन मेन चैप्टर हो गया आपका, अ, क्या कहते हैं, डायरेक्टिंग और प्रिंसिपल्स वाला, ठीक है, चैप्टर नंबर 1, इनको किया था, सबसे पहले इनको खत्म किया था। लेकिन मैंने लास्ट तक है ना, मेरे दो तीन चैप्टर रह गए, जैसे प्लानिंग को मैंने नहीं किया था कवर अप, क्योंकि मुझे पता था इजी चैप्टर लास्ट में हो जाएगा। प्लानिंग हो गया आपका और आपका कंट्रोलिंग हो गया, ये चैप्टर मैंने आखिरी में ही पढ़े थे, है ना, क्योंकि ईजी चैप्टर है, बहुत आराम से आपके लास्ट में कवर अप हो जाएंगे। बट अगर आप अभी न्यू अभी फ्रेश प्रिपरेशन कर रहे हो तो कोशिश करो कि जो आपके मेन वेटेज वाले चैप्टर है, जैसे चैप्टर नंबर 1 हो गया, nature and significance of management वाला, चैप्टर नंबर सेकंड हो गया, डायरेक्टिंग हो गया, ऑर्गेनाइजिंग हो गया, इनको आप अच्छे से प्रिपेयर करो, ठीक है, जिनको जो आपको ज़्यादा टाइम कंज्यूम लगेगा, बिकॉज लास्ट में देखो टाइम मिलेगा नहीं, तो उसको अभी से प्रिपरेशन करना चालू कर दो।
तो मैंने तो ऐसे ही किया था भाई, पहले डायरेक्टिंग हो गया और मतलब पहले जो मेन में चैप्टर था सारे खत्म कर लिए थे। अगर बात करूँ फाइनेंस फाइनेंशियल के अंदर, तो इसके अंदर जो मेरा एक चैप्टर था कंज्यूमर प्रोटेक्शन, ये मैंने स्टार्टिंग में किया ही नहीं, मैंने सबसे एंड में किया था इस बुक के अंदर। तो पहले मैंने फर्स्ट बुक को खत्म किया, फिर सेकंड बुक के अंदर सबसे फर्स्ट चैप्टर किया था फाइनेंशियल मार्केट, क्योंकि मुझे चैप्टर पता नहीं क्यों लेकिन पसंद था काफ़ी ज़्यादा, पढ़ना था मैंने, तो मैंने पहले फाइनेंशियल मार्केट किया, फिर मैंने तुम्हारा मार्केटिंग मैनेजमेंट किया था, और सबसे आखिरी में मतलब सेकंड लास्ट मैंने किया था फाइनेंशियल मैनेजमेंट। तो ये मेरी सिलेबस कवर करने की स्ट्रैटेजी थी ना। सिलेबस में कैसे कवर करता था, दैट्स द मेन क्वेश्चन। तो देखो यार, आ, एक मैंने कोचिंग ज्वाइन की थी, बट अगेन वहाँ पर मुझे कुछ समझ में आ नहीं रहा था। तो मेरे एक्चुअली स्कूल का जो टीचर थी वो काफ़ी अच्छी थी, काफ़ी अच्छे से बिजनेस पढ़ाती थी, तो उनका, उनका थोड़ा समझ में आ जाता था। फिर मैंने लास्ट में आते आते कोचिंग भी छोड़ दी, उसमें उनकी टेस्ट सीरीज ज्वाइन करी। तो यार देखो, टेस्ट सीरीज किसी भी एक कोचिंग की ज्वाइन कर लेना काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है, टेस्ट सीरीज करना ना ज्वाइन। टेस्ट अगर आप दो तो आपके इसको पता लगता है कि आपके स्ट्रॉन्ग एरियाज और वीक एरियाज क्या क्या, आपको कहाँ पे मेन फोकस करना है। सो, अब मैं क्या करता था, जैसे मैम ने चैप्टर पढ़ाया, तो मान लो कि मैम कल पढ़ाने वाली फाइनेंशियल मार्केट, तो आज मैं यूट्यूब पे ही फाइनेंशियल मार्केट की वीडियो देखता सबसे पहले, किसी भी टीचर की देख सकते हो, ठीक है। और उसके बाद फिर मैं क्या करता था, फिर मैं है ना बुक से खुद पढ़ता था। मतलब ये इंपॉर्टेंट, देखो कोई शॉर्टकट नहीं है, शॉर्टकट कुछ भी नहीं, आपको देखो मेहनत तो करनी पड़ेगी। मैं पहले वीडियो देखता था, फिर मैं बुक से खुद पढ़ता था वर्ड टू वर्ड, है ना, ताकि जो एरियाज वो वीडियो में कवर अप नहीं हुए मैं खुद से कवर कर सकूँ, क्योंकि एक वीडियो में सारे एरियाज कोई कवर अप नहीं करवाता, ये आपको ही पता है और मुझे ही पता है, ठीक है। आपको बुक पढ़नी ही पड़ेगी। तो मैं बुक पढ़ता था और उसके बाद मान लो मैम पढ़ा रही है, तो मैम पढ़ाती थी तो मेरे को सबको समझ में आ जाता था, फिर मैं आंसर भी करता था मैम के क्वेश्चंस के ना। तो मैम जो बोलेगी वो तुमको पहले समझ में आ जाएगा अगर तुमने पहले से पढ़ रखा हो। और हो सकता है कि तुम्हारा बिजनेस अच्छा ना हो, फिर तुम लोग क्या करो, तुम लोग यूट्यूब से पढ़ो और फिर तुम लोग क्या करो बुक से पढ़ लो, मोर देन इनफ है, ठीक है, कोई इशू नहीं होने वाला है इसमें। सो सिलेबस तो मैंने ऐसे कवर अप किया ना। पता है होता क्या है, अब देखो सिलेबस आपने कवर कर लिया। अच्छा स्टडी मटेरियल क्या था मेरा, देखो मैंने जो बुक फॉलो की थी वो थी सुभाष दे, सुभाष दे और जी एस अलाग, ये दो ये दो मैंने बुक फॉलो की थी। सुभाष दे, जी एस अलाग, दोनों की दोनों पढ़ ली थी, मतलब था, मतलब मजा आ रहा था बिजनेस पढ़ने में, तो मैंने दोनों की दोनों बुक्स पढ़ ली थी। ये आप मेरे हिसाब से कौन सी बुक ज़्यादा बेटर है, तो जी एस अलाग काफ़ी अच्छी बुक है, है ना। सुभाष दे लोग कहते हैं लेकिन उनको जी एस अलाग काफ़ी अच्छी लगी। अच्छा अब देखो चैप्टर को जब मैं पढ़ता था ना, उसके बाद मैं उसकी केस स्टडीज लगाता था साथ ही साथ। ये नहीं कि मैंने चैप्टर पढ़ लिया केस स्टडीज बाद में लगा हुआ, नहीं, उसी टाइम पे उसकी केस स्टडीज लगानी होती थी। सुभाष ने पता एक बात अच्छी है, उसमें मतलब टॉपिक वाइज केस स्टडीज दे रखी है कि जैसे मान लो कि मैं पढ़ रहा हूँ करेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट, तो इसी केस स्टडीज के बगल में दे रखी होगी, तो वो ज़्यादा अच्छा है, कह सकते हो कि ज़्यादा वेल ऑर्गेनाइज मटीरियल सुभाष देखा है। बट जी एस अलग भी काफ़ी अच्छी है बिकॉज उसका जो ईजी लैंग्वेज है ना वो काफ़ी मतलब कैची लैंग्वेज है, कह सकते हो कि बड़े आराम से उस लैंग्वेज को कैच कर लोगे।
Now case studies आपको लगानी मैंडेटरी है, क्योंकि आपको ही पता है कि आपके डायरेक्ट क्वेश्चंस तो बनते ही नहीं BUSINESS STUDIES के अंदर, केस स्टडीज आपको लगानी ही पड़ेगी। अब केस स्टडीज आप क्या करो, जो भी आप बुक फॉलो कर रहे हो, चाहे जी एस अलाख, सुभाष दे, एनसीईआरटी में तो केस स्टडीज आपको नहीं मिलेगी, आपको कोई रेफरेंस बुक लेनी पड़ेगी, ठीक है। उसके बाद अगर कोई सैम्पल पेपर खरीद रखा है तो काफ़ी अच्छी बात है, या तुम, अ, क्या कह सकते हो पूनम गांधी फॉलो कर रहे हो, कोई भी बुक फॉलो कर रहे हो जिसमें है ना क्वेश्चंस मिल जाए केस स्टडीज के, उनको तुम साथ साथ लगाना, ठीक है। जब भी तुम एक चैप्टर पढ़ रहे हो उस तरीके से पढ़ो कि तुम्हारा है ना पूरा वो कोई भी उसमें आस्पेक्ट छूटे ना, सब कवर अप हो जाए और तुम्हारा वो चैप्टर पक्का हो जाए। जैसे मान लो कि मैंने पहले डायरेक्टिंग पढ़ा था, तो डायरेक्टिंग जब मैंने पढ़ा तो मैंने ना, अ, सारे के सारे जितने भी उसके ऊपर क्वेश्चन बन सकते थे केस स्टडीज के बुक के पीछे के सारे सारे क्वेश्चन लगा दिए थे ताकि मेरा कुछ छूटे ना। अब ये तो हो गया कि मैंने किस तरीके से सिलेबस कवर अप किया, ठीक है। और मतलब मुझे मैक्सिमम है ना दो से ढाई महीने लग-, ढाई महीने लग गए थे सिलेबस कवर करने में अच्छी तरीके से एक एक वर्ड पढ़ के। तो अब तुम्हारे साथ टाइम भी है नहीं, तो उसके हिसाब से आपको मैनेज करना पड़ेगा। मैं तुमको स्ट्रैटेजी वीडियो बना के दूँगा किस तरीके से पढ़ाई करोगे, है ना, क्योंकि डेट शीट रिलीज हो चुकी है। मैंने आपको देखो स्टडी मटेरियल बता दिया कि या जी एस के सुभाष दे। बात करते रिवीजन, यार ये मेन एस्पेक्ट होता है। तुम जितना मर्जी पढ़ लो, होता क्या है कि तुम आगे का पढ़ोगे पीछे का भूल जाओगे, आगे का पढ़ोगे पीछे का भूल जाओगे ना। वो रिटेनिंग पावर कैसे आएगी तुम्हारे अंदर जब तक तुम रिवाइज नहीं करोगे कंटेंट को। सो रिवाइज करना है। और एक चीज़ और मैं देखता हूँ बच्चों को है ना कि वो ना कभी इस टीचर से पढ़ते, कभी इस टीचर से, कभी इस टीचर से, कभी इस टीचर से, या कभी आधा बुक ये पढ़ लिया, आधी बुक ये पढ़ लिया, आधी बुक ये पढ़ ली। कल को दोस्त ने कहा कि ये बुक अच्छी है तो इसको पढ़ लिया, किसने कहा यहाँ से क्वेश्चन आता है यहाँ से पढ़ लिया। भाई ऐसा मत करना, आपको डाइवर्सिफाई नहीं करने अपने रिसोर्सेज को, रिसोर्सेज को आपको सिंगल रखना है, सिंगल या मैक्सिमम दो बुक्स बस, इन्हीं को पढ़ो, it is more than enough. या तो कोई भी एक बुक पकड़ लो जो तुमको समझ में आ रही हो, या दो बुक, ठीक है। रिवीजन की बात करूँ तो रिवीजन में पता है मैं क्या करता था, देखो बिजनेस को मैं कभी कभी भी रेगुलर नहीं पढ़ता था, मैं इसको पढ़ता था ऑल्टरनेट डेज के अंदर। मैं इसको, अ, लेके चलता था इको के साथ, क्योंकि अकाउंट्स मैथ्स तो मैं रोज ही करता था, बट इको और बिजनेस मेरा ऑल्टरनेट पे रहता था, ठीक है। एक दिन इको कर लिया, फिर बिजनेस, फिर इको, फिर बिजनेस। अगर मैं रिवीजन की बात करूँ ना तो at the end of the day होता क्या है कि तुम्हारा बेसिकली बहुत सारे करेक्टरिस्टिक्स है ना, डायरेक्टिंग के अलग फीचर्स है, डायरेक्टिंग के अलग एडवांटेजेस है, ऑर्गेनाइजिंग के अलग एडवांटेजेस है, स्टाफिंग के अलग है, है ना, इनके प्रोसेसेस अलग है, आपका प्रिंसिपल्स इतने सारे हैं, ठीक है। तो मैं क्या करता था, मैं इन सबके एक्रोनिम्स बनाता था ना। एक्रोनिम्स का मतलब क्या हो-, क्या होता है, जैसे मैंने एक बनाया था करेक्टरिस्टिक्स ऑफ मैनेजमेंट का, पिग गया एमसीडी, पिग गया एमसीडी, ठीक है। ऐसे management is pervasive, is intangible force, goal oriented. तो इस तरीके से मैं ना एक्रोनिम्स बना के उनको याद किया करता था। तो ये काफ़ी अच्छी ट्रिक है, क्योंकि at the end of the day आपके पास बहुत सारे फीचर्स, बहुत सारे करेक्टरिस्टिक्स होने वाले इकट्ठे, तो कितने पॉइंट्स को तुम याद रख लोगे। इससे बढ़िया कोई एक फ्रेज, कोई एक सेंटेंस, कोई एक एक्रोनिम याद रख लो, काफ़ी बढ़िया रहेगा। जैसे, अ, प्रिंसिपल्स का मैंने बनाया था dad U C U S S R O I C करके, है ना, ऐसा कुछ मैंने बनाया था, मुझे अभी भी याद है ये। तो इससे क्या होता है कि इससे तुम बहुत लंबे टाइम तक वो चीज़ें याद रख पाते हो, क्योंकि तुमको बस एक फ्रेज याद रखना होता है फिर, और तुमने थोड़ा बहुत तो पढ़ा ही होता है पहले, कहीं ना कहीं तुम्हारे माइंड में आने लग जाती है चीज़ें।
और कोशिश तो ये करना है किसी एक चैप्टर को कम से कम दो बार रीड करो, कम से कम, क्योंकि मैंने तो दो बार रीड किया था हर एक चैप्टर को, एक्सेप्ट प्लानिंग कंट्रोलिंग जो ईजी चैप्टर थे उनको नहीं किया, जैसे जो मेन मेन चैप्टर बड़े बड़े चैप्टर उनको दो बार रीड किया था मैंने, ठीक है। सो रिवीजन हम ऐसे कर सकते हो। रिवीजन में कैसे करता था, मान लो कि अ, मैंने इस वीक के अंदर टारगेट रखा, हाँ टारगेट भी स्टडी करना है, कभी भी टाइम बेस्ड स्टडी मत करना कि दो घंटे पढ़ने तीन घंटे टारगेट रखो, चाहे टारगेट मेरा अगर आधे घंटे में खत्म हो गया तो मेरा बस मोर देन इनफ है, ठीक है। जैसे मैं ना एक हफ्ते में एक चैप्टर का टारगेट रखता था और संडे को संडे को मैं रिवाइज करता था उसी चैप्टर को, ठीक है, और उसके एक्रोनिम्स बनाता था। देखो एक्रोनिम्स में है ना, इसके बाद मैंने पूरा चैप्टर पढ़ लिया, उसके बाद बनाता ताकि मेरा रिवाइज भी हो जाए साथ साथ, ठीक है। बस ये मेरी स्ट्रैटेजी होती थी रिवीजन के लिए। अब बात करते हैं कि जब मेरे प्री बोर्ड्स आए थे, प्री बोर्ड्स में भी अच्छे खासे MARKS थे, ऐसी बात नहीं, प्री बोर्ड्स ठीक नंबर थे, first pre board second pre board दोनों में अच्छे नंबर थे। अब जनवरी के टाइम पे जब बात आती है सैम्पल पेपर लगाने की, सो मैं तुमको सच्ची बताऊँ, सैम्पल पेपर जैन के अंदर शायद मैंने एक ही लगाया था, और बाकी जो मैंने सैम्पल पेपर सॉल्व किए थे ना, वो मैंने सॉल्व किए थे तुम्हारे बिजनेस के जो पेपर में छुट्टियाँ मिलती थी, मेरे को ख्याल से चार पाँच दिन की छुट्टी मिली थी मुझे, मैंने उस टाइम पे सैम्पल पेपर सॉल्व किया था, बस एक्रोनिम्स पढ़ता जाता था, मेरा सारा काम अपने आप ही बन गया था। तो सैम्पल पेपर पे इतना फोकस नहीं करना तुमको बिजनेस के, तुमको basically case studies chapter wise लगानी है, जितना ज़्यादा पॉसिबल हो सके उतना ज़्यादा, ठीक है। हाँ तो सैम्पल पेपर बेसिकली मैंने क्या किया था, मैंने है ना जब छु-, छुट्टियाँ मिली थी बिजनेस के, तब तक मैं, अ, एक दिन में दो सैम्पल पेपर लगाता था और बाकी एक्रोनिम्स रीड करता था। उसमें मैं चैप्टर रीड नहीं किया मैंने कोई भी, एक्रोनिम्स पढ़े, सैम्पल पेपर लगाए, बस काम खत्म। और उसको हाँ मेन सैम्पल लगा के एनालाइज करो कि कहाँ तुम्हारी गलती हुई, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। अगर तुम एनालाइज ही नहीं करोगे तुमको समझ में नहीं आएगा। सो मैं सैम्पल पेपर लगा के उसको एनालाइज भी किया करता था, एनालाइज करना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए, ठीक है। सो आप भी ये स्ट्रेटेजी फॉलो कर सकते हो अपने, अ, बिजनेस के लिए। सो इस तरीके से मैंने पढ़ाई की एंड इसी तरीके से मेरे को जो स्कोर मिला वो मिला 99। सो कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती बिजनेस 99 स्कोर करना, काफ़ी ईजी हो सकता है, मतलब इवन आप 100 भी आराम से स्कोर कर सकते हो अगर आप एक तरीके से पढ़ाई करो। ये नहीं कि एट रैंडम कुछ भी पढ़ लिया, कहीं भी पढ़ लिया, किसी भी सोर्स से पढ़ लिया, ऐसा कुछ नहीं। आपको एक टीचर को फॉलो करना है। मेन जो आपको इस वीडियो समझना है वो आपको ये समझना है कि अगर आप सैम्पल पेपर सॉल्व कर रहे हो तो उसको एनालाइज करो, अपने वीक एरियाज ढूंढो, ठीक है। उसके बाद तुम पहले अपने सिलेबस में जो आपके मेन मेन वेटेज वाले चैप्टर है उसको तुम पढ़ो, ठीक है। उसके बाद तुम जो लीस्ट वेटेज वाले उनको पढ़ो, प्रायोरिटी उनको रखो जो इनका मेन वेटेज है, ठीक है। उसके बाद तुम्हारे रिसोर्सेज तुमको सिंगल या हद से ज़्यादा दो बुक से रीड करना है, उससे ज़्यादा कहीं पे भी नहीं। लेकिन yes it is mandatory to read chapter, है ना। चैप्टर को बिना रीड किए आप नहीं कर पाओगे केस स्टडी सॉल्व, तो चैप्टर्स को तुमको रीड करना पड़ेगा, चैप्टर रीड करना ही पड़ेगा, ठीक है। और रिवीजन के लिए आपको हर संडे को रिवाइज करना पड़ेगा जो भी आप पूरे वीक में पढ़ रहे हो। You can use acronym trick, है ना, आप एक्रोनिम को यूज कर सकते हो, मतलब फ्रेज बना के किसी भी पॉइंटर्स को याद तुम कर सकते हो। So this is all about that high how I score 99 business studies. So अगर आप इसको फॉलो करते हो तो आप 99 100 स्कोर कर पाओगे, ये मेरी गारंटी है।
सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, आपको स्ट्रेटजी में से कुछ सीखने को मिला होगा किस तरीके से आपको पढ़ना चाहिए। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो एंड शेयर करो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक, बाय बाय, टेक केयर।